Tally Prime में हम लोगों ने अपने काफ़ी सारे टॉपिक्स कंप्लीट कर लिए हैं, साथ ही साथ बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स भी कर लिए हैं। इन सबसे पहले मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, किसी भी चीज़ में अगर डाउट है या फिर अगर मुझे कुछ इंप्रूवमेंट करना चाहिए तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दिया करें, ताकि उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड मैं अपना कुछ इंप्रूवमेंट कर सकूँ, या फिर अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो मैं वो मैं आपके लिए ला सकूँ। तो इसी तरीके से आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए प्रैक्टिस सेट टेन। आप जानते हैं टोटल नाइन सेट्स हम लोगों ने अभी तक सॉल्व कर लिए हैं और आई होप आप लोग को ये सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, कोई डाउट नहीं रह गया होगा और आपने वो सारे सेट्स देखे होंगे। अगर आपने उनमें से कोई भी सेट मिस किया है तो आप हमारे चैनल की टैली प्रैक्टिस सेट प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियोस देख सकते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मैं Kritika Pandey and welcome back to my YouTube channel. और चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ट्यूटोरियल।
अब हम इसे एंटर करेंगे, फर्नीचर का अंडर ग्रुप रहेगा यहाँ से फिक्स असेट, इसे हम सेव कर देंगे। फर्नीचर यहाँ पर फाइव थाउजेंड एंटर करेंगे। वापस से हम क्रेडिट को डी प्रेस करके डेबिट बना लेंगे और यहाँ से हम अपनी एक और लेजर यहाँ पर अपनी क्रिएट करेंगे मशीनरी के नाम से, इसको भी फिक्स असेट में डालेंगे और इसका अमाउंट दे देंगे यहाँ पर टेन थाउजेंड। इसके बाद क्रेडिट साइड में यहाँ पर हम देंगे कैश। कैश अगर शो नहीं हो रहा है तो आपको शो मोर पर जाना है और यहाँ पर आप अब आपको यहाँ पर कैश विजिबल होगा, आपको यहाँ से कैश लेना है। इस तरीके से हम फिक्स असेट की एंट्री पास कर लेते हैं। बाद में आएंगे अपनी अगली एंट्री पर। अगली एंट्री हमारी यहाँ पर क्या है, अगली है purchase goods for rupees fourteen thousand. हमने चौदह हजार रुपए का सामान परचेज किया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एफ नाइन प्रेस करेंगे, कंट्रोल एच प्रेस करके एस वाउचर पर जाएंगे, क्योंकि ये परचेज की एंट्री है तो परचेज पर आएंगे। डेट यहाँ पर चेक कर लेते हैं, दो मई की दी हुई है तो हम यहाँ पर दो मई की डेट ले लेंगे, ठीक है। एंटर करते हुए आगे आएंगे और क्रेडिट साइड अपना कैश रखेंगे क्योंकि हम कैश में परचेज कर रहे हैं, ठीक है। ये पार्टी डिटेल्स अगर आप चाहते हैं ना आए तो एफ एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे और यहाँ से पहले provide receipt order and import details इसको हम नो कर देंगे ताकि बार बार ये सारी चीजें हमें यहाँ पर ना शो हो। इसके बाद इन्वेंट्री डिटेल अगर आप नहीं चाहते तो आप इन्वेंट्री डिटेल भी यहाँ पर हटा सकते हैं, लेकिन वो हम नहीं हटाएंगे। फोर्टीन थाउजेंड हम यहाँ पर एंटर करेंगे। डेबिट साइड में हम यहाँ पर अपना एक लेजर क्रिएट करेंगे गुड्स परचेज के नाम से, क्योंकि हम सामान परचेज कर रहे हैं तो हमारे पास से कैश तो जा रहा है, पर हमारे पास जो गुड्स परचेज अकाउंट है वो हमारा डेबिट हो जाएगा। इस तरीके से इसकी एंट्री पास करके सेव कर देंगे। अगली एंट्री हमारी sold goods of rupees eight thousand, आठ हजार रुपए का हमने सामान बेचा है। तो बस डेट चेक कर लेते हैं, इकतीस मई की है, तो हम यहाँ पर एफ एट प्रेस करके सेल्स वाउचर पर आके एस वाउचर ले लेंगे, डेट ले लेंगे थर्टी फर्स्ट मई की। डेबिट साइड में क्योंकि हमने सामान बेचा है तो हमारे पास कैश आएगा, क्या आएगा हमारे पास, कैश आएगा एट थाउजेंड रुपीज का। और क्रेडिट साइड में हम यहाँ पर अपना लेजर क्रिएट कर लेंगे, किसका, गुड सेल्स का, क्योंकि जब हम सामान बेच रहे हैं तो हमारे पास से क्या जाएगा, सामान चला जाएगा, तो सामान हमारा क्रेडिट हो जाएगा गुड सेल्स अकाउंट और कैश हमारा डेबिट हो जाएगा। इसके बाद अगली एंट्री चेक कर लेते हैं, purchase goods from Malhotra and corporation rupees eleven thousand. Malhotra and corporation से हमने ग्यारह हजार रुपए का सामान खरीदा है, ठीक है, उधार नहीं खरीदा, उधार यहाँ पर मेंशन नहीं, नगद ही मेंशन है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एफ नाइन प्रेस करना है वापस से और कंट्रोल एच प्रेस करते हुए एज वाउचर पर आना है। डेट यहाँ पर ले लेनी है, इकतीस मई ही दी हुई है शायद वहां पर भी, ठीक है, देख लेते हैं एक बारी।
तो यहाँ पर हाँ देखिए डेट हमारी इकतीस मई ही है, एंटर किया, क्रेडिट साइड यहाँ पर लेजर क्रिएट करेंगे जिनसे हम सामान परचेज कर रहे हैं, मल्होत्रा एंड सन्स। तो देखो ये सारी एंट्रीज आपको बहुत ही ईजी लग रही होंगी क्योंकि ये हम सारी एंट्री जो है वो पहले बहुत बार कर चुके हैं, कई बार मैंने आपको ये असाइनमेंट के थ्रू आपको मैंने एंट्री सारी करवा दी है, तो ये बड़ी ईजी लग रही होंगी आपको। तो यहाँ पर हमने कितने का सामान इनसे परचेज किया है, इलेवन थाउजेंड का, तो हम यहाँ पर इलेवन थाउजेंड दे देंगे। एंटर करते हुए आएंगे, न्यू रेफरेंस में एंटर करेंगे इसको हम, और डेबिट साइड में अपना गुड्स परचेज लेंगे और एंट्री को सेव कर देंगे। अगली एंट्री है paid telephone rent for the year by cheque rupees five hundred. पाँच सौ रुपए हमने टेलीफोन रेंट जो है वो पे किया है। कितना? पाँच सौ रुपए, पूरे साल भर का पाँच सौ रुपए हमने अपना टेलीफोन रेंट पे किया है एक जून को। तो पेमेंट की बात चल रही तो हमेशा पेमेंट वाउचर में एंट्री होती, कोई भी पेमेंट करना हो। एक जून की डेट ले लेंगे, डेबिट साइड यहाँ पर हम लेजर क्रिएट करेंगे, टेलीफोन, ठीक है, रेंट एंटर करेंगे, इसका अंडर ग्रुप रहेगा इनडायरेक्ट एक्सपेंस क्योंकि हमारा ये रेगुलर एक्सपेंस होता है। फाइव हंड्रेड रुपीज यहाँ पर एंटर करेंगे, क्रेडिट साइड हम लेंगे अपना कैश और बस इसकी एंट्री करके हम सेव कर देंगे। अगली एंट्री देखिए यहाँ पर क्या है, bought one typewriter for rupees two thousand one hundred from Universal typewriter Corporation on credit. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या है कि हमने इक्कीस सौ का सामान जो है वो परचेज किया है यूनिवर्सल टाइपराइटर से। अब और सामान क्या परचेज किया है, टाइपराइटर। टाइपराइटर है एक फिक्स असेट, तो हम एफ सेवन प्रेस करके Journal Voucher पर आएंगे, डेट यहाँ पर एंटर कर देंगे एक जून की। ठीक है, डेबिट साइड में अपना एक लेजर क्रिएट करेंगे टाइपराइटर की, टाइपराइटर जिसका अंडर ग्रुप रहेगा फिक्स असेट। ठीक है, बस इक्कीस सौ रुपए यहाँ पर एंटर किए, क्रेडिट साइड आए, यहाँ पर लेजर क्रिएट कर लिया। किससे कर रहे हैं परचेज हम, यूनिवर्सल, ठीक है, टाइपराइटर, यूनिवर्सल टाइपराइटर, इनका हम लेजर यहाँ पर क्रिएट कर लेंगे, जो कि हमारे लिए हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर, क्योंकि इनसे हम सामान परचेज कर रहे हैं तो हमारे लिए हो जाते हैं सन्ड्री क्रेडिटर। और बस इसको भी हमें एंटर करते हुए ऑन अकाउंट में रखना है क्योंकि जर्नल की सारी एंट्री हमेशा ऑन अकाउंट में जाती है और इसे हमने सेव कर देना है। अगली जो एंट्री है वो है, अच्छा दूसरी चीज ये भी थी कि हमने उधार खरीदा था, देखिए क्या लिखा है, ऑन क्रेडिट, तो ऑन क्रेडिट लिखा होता है तो वैसे भी सारी एंट्री हमेशा ऑन अकाउंट में करते हैं, अगर फिक्स असेट ना भी होता तब भी। Sold goods to Keshav Ram for rupees twelve thousand, Keshav Ram को हमने बारह हजार रुपए का सामान बेचा है दो जून को। तो यहाँ पर एफ एट प्रेस करके पहले सेल्स वाउचर लेंगे, कंट्रोल एच प्रेस करके एस वाउचर लेंगे, दो जून की यहाँ पर डेट ले लेंगे, डेबिट साइड लेजर क्रिएट करेंगे केशव राम का, किसका, केशव राम, जो कि हमारे लिए क्या हो जाएंगे, सन्ड्री डेटर्स। कितने हजार रुपए का हमने इन्हें सामान सेल किया है देख लेते हैं एक बारी। तो हमने इन्हें सामान सेल किया है कितने का, सॉरी ट्वेल्व थाउजेंड का, तो हम यहाँ पर ले लेंगे ट्वेल्व थाउजेंड। एंटर करते हुए आएंगे, रेफरेंस नंबर यहाँ पर आप दे देंगे, एंटर करेंगे, क्रेडिट साइड गुड सेल्स रखेंगे, गुड सेल्स एंटर करते हुए आप इसे सेव कर देंगे। अगली एंट्री हमारी क्या है, sold goods to Rajesh Kumar for rupees two thousand cash. Rajesh Kumar को हमने दो हजार रुपए से क्या किया है, सामान बेचा है। ठीक है, कब बेचा है, इसकी डेट देखो क्या है, एक जुलाई। तो हम यहाँ पर सबसे पहले एक जुलाई की डेट लेंगे और सेल्स वाउचर ही रहेगा। डेबिट साइड यहाँ पर लेजर क्रिएट करेंगे राजेश कुमार, ठीक है, जिसका अंडर ग्रुप रहेगा सन्ड्री डेटर्स।
कंट्रोल एस से सेव करेंगे। टू थाउज़ेंड रुपीज का हमने इन्हें सामान सेल किया है, ठीक है। एंटर करते हुए क्रेडिट साइड हमारा यहाँ पर रहेगा गुड सेल्स और बस इसे भी अब हम सेव करेंगे। अगली एंट्री देख लेते हैं, हमारे पास क्या है, amount withdrawn from bank for personal use rupees fifteen hundred. तो देखो यहाँ पर हमने अपने बिजनेस से पर्सनल यूज के लिए पैसा निकाला है। तो एक चीज याद रहे कि जब भी अपने बिजनेस से हम पर्सनल यूज के लिए पैसा निकालते हैं, चाहे कैश से निकालें चाहे बैंक से निकालें, तो वो सारी एंट्री हमेशा पेमेंट वाउचर में जाती है, क्योंकि बिजनेस की तरफ से एक पेमेंट हुआ है ये, ठीक। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि पेमेंट वाउचर में इसकी एंट्री होगी जिसमें हमारा पर्सनल जो अकाउंट होगा वो डेबिट होगा और जो हमारी बिजनेस की जो बैंक है वो क्रेडिट हो जाएगी। तो यहाँ पर हम एफ फाइव प्रेस करेंगे, डेट ले लेंगे एक जुलाई की, डेबिट साइड एक लेजर क्रिएट होगा, किस नाम से क्रिएट होगा, पर्सनल ड्रॉइंग अकाउंट, ठीक है, जिसका अंडर ग्रुप हमेशा रहता है कैपिटल अकाउंट, जो कि हमारा कितने रुपए से, पंद्रह सौ रुपए से डेबिट होगा, क्रेडिट साइड होगा हमारा बैंक क्रेडिट, क्योंकि किससे निकाला है, देखो बैंक से निकाला, इसलिए बैंक हमारा जो है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा और इसे सेव कर देंगे। अगली एंट्री देखो क्या है, received cash from Keshav Ram rupees eleven thousand and nine hundred and discount allowed rupees one hundred. अब देखो केशव राम को हमने बारह हजार रुपए का सामान सेल किया था, लेकिन केशव राम से हमने ग्यारह हजार नौ सौ रुपए लिए हैं और सौ रुपए उन्हें हमने डिस्काउंट अलाउड किया है दो जुलाई की डेट में। तो देखो पहली बात है, जब भी मैं कहीं से पैसे मिलते हैं तो उसके एंट्री हमेशा हम रिसीप्ट वाउचर में करते हैं। डेट लेंगे यहाँ पर दो जुलाई की, क्रेडिट साइड हम यहाँ पर लेंगे केशव राम, ठीक है। अब देखो बात क्या है, केशव राम से ग्यारह हजार नौ सौ रुपए लेने, लेकिन यहाँ पर हम पूरा बारह हजार एंटर करेंगे। अगर हम यहाँ पर पूरा बारह हजार एंटर नहीं करेंगे तो क्या होगा कि फिर इनका करंट बैलेंस यहाँ पर हमें सौ रुपए दिखेगा। तो यहाँ से पूरा बारह हजार रुपए जितना उन पर होता है, देखिए आपको बिल में यहाँ पर शो होता है, जितना आपको बिल में होता है, देखिए आपको यहाँ पर बिल डिटेल दिख रही है। तो यहाँ पर हम पूरा बारह हजार इनका सेलेक्ट करेंगे। अब डेबिट साइड हम यहाँ पर अपना एक लेजर जो है वो क्रिएट करेंगे डिस्काउंट अलाउड के नाम से, जिसका अंडर ग्रुप हम रखेंगे डायरेक्ट एक्सपेंस, क्योंकि हमने डिस्काउंट अलाउ किया है सौ रुपए का। हम यहाँ पे सौ रुपए का डिस्काउंट अलाउड रखेंगे। तो आप देखोगे डेबिट साइड अब हम रखेंगे कैश, जितना हमने पैसा लिया, तो आप देखोगे आपको कैश यहाँ पर अपने आप ग्यारह हजार नौ सौ रुपए मिल जाएगा। तो सौ रुपए का जो आपने डिस्काउंट अलाउ किया है वो आप डेबिट साइड रखोगे और बाकी जो आपको कैश आपको मिला है वो आप डेबिट साइड रखोगे और केशव राम के आप यहाँ पर पूरे रुपए दिखाओगे, लेकिन उनके पास से जो है वो पूरा पेमेंट ग्यारह हजार नौ सौ ही होगा। बस इसको आपको सेव कर देना है। अगली जो है वो एंट्री है paid into bank rupees five thousand eight hundred. हमने बैंक में अट्ठावन सौ रुपए पे किए हैं या डिपॉजिट किए हैं। तो यहाँ पर एफ फोर प्रेस करके कॉन्ट्रा वाउचर पर आएंगे, डेट देख लेते हैं क्या है, इकतीस जुलाई, तो यहाँ पर इकतीस जुलाई की डेट ले लेंगे। क्रेडिट साइड कैश रखेंगे, कितना फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड वो ले लिया, डेबिट साइड अपना एच डी एफ सी लिया और इसे सेव कर दिया। नोट अगर आपको देने हैं तो आप दे सकते हो, अगर नहीं देने हैं तो कोई इशू नहीं है, तो आप यहाँ पर इस तरीके से भी कर सकते हो। अगर आपको देने हैं तो ऐसे आप सौ सौ के नोट दे सकते हो कि हाँ हमने टोटल फिफ्टी एट नोट दिए हैं, इस तरीके से आप यहाँ पर पास कर सकते हो। अगली एंट्री देखिए क्या है, तो अगली एंट्री है bought fifty shares in X Y N corporation limited. तो X Y N corporation limited से हमने पचास शेयर खरीदे हैं, ठीक है, कितने रुपए के हिसाब से, साठ रुपए पर शेयर के हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ब्रोकरेज पेड रुपीज ट्वेंटी और बीस रुपए हमने ब्रोकरेज का भी चार्ज दिया। ब्रोकरेज मतलब जो ब्रोकर नहीं होते, जो हमें चीजें परचेज करवाते, सेल करवाते ब्रोकर्स, उनका भी हमने बीस रुपए चार्ज पे किया है। तो यहाँ पर देखो इसकी एंट्री करेंगे इकतीस जुलाई की डेट में। अब ध्यान रहे कि सबसे पहले जब हम परचेज वाउचर में इसकी एंट्री करेंगे एफ नाइन में, क्योंकि हमने परचेज किया है। अब ये जो एंट्री है हमारी, यहाँ पर देखिए सिक्सटी रुपए पर शेयर दिया गया, तो ये एंट्री हमारी इन्वेंट्री वाउचर में ही होगी, ठीक है, कब, इकतीस जुलाई की डेट में। अब हम यहाँ पर एज वाउचर नहीं लेंगे, अब हम इसको इन्वेंट्री वाउचर ही रखेंगे क्योंकि ये एंट्री ही ऐसी है। सप्लायर का इनवॉइस नंबर है तो डाल दो, वरना कोई बात नहीं। पार्टी अकाउंट नेम में यहाँ पर लेजर क्रिएट करेंगे एक्स वाई, क्या थी नाम पूरा, हम नाम अपना पहले देख लेते हैं, X Y X Y N corporation limited. तो हम यहाँ पर लेंगे X Y N corporation limited, ठीक है, एंटर किया, इनका अंडर ग्रुप रहेगा सन्ड्री क्रेडिटर, वो हम यहाँ पर दे देंगे। और ये एंटर करते हुए यहाँ पर आएँगे, परचेज में गुड्स परचेज देंगे, यहाँ पर हम अपना स्टॉक क्रिएट करेंगे शेयर के नाम से, शेयर्स। अब शेयर जो है वो किस कंपनी के है ये तो हमें पता ही नहीं है, तो अंडर अगर आपको बनाना है तो बना लो, वरना कोई बात नहीं है। यूनिट में यहाँ पर अब हमें एक यूनिट क्रिएट करना होगा कि शेयर को हम किसमें मेजर करेंगे। शेयर एक, हमने एक पीस शेयर लिया है या एक यूनिट शेयर लिया है, या मतलब कुछ तो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा, या फिर आप यहाँ पर कोई भी आप यूनिट बना सकते हो, या फिर आप यहाँ पर क्वांटिटी, हमने ट्वेंटी क्वांटिटीज परचेज की हैं, तो किसी भी नाम से आप बना लो। जैसे हम क्वांटिटी के नाम से ही बना लेते, चलो कोई बात नहीं, यूनिट के नाम से भी बना सकते थे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर बना लिया कि सिक्सटी क्वांटिटी हमने परचेज की है, ठीक है, कितनी सिक्सटी परचेज की है, सॉरी फिफ्टी परचेज की है, लेकिन रेट है सिक्सटी रुपीज पर शेयर, तो क्वांटिटी देंगे फिफ्टी परचेज की है, रेट है सिक्सटी रुपीज पर शेयर, बस एंटर किया। अब देखो यहाँ पर क्या दिया है कि ब्रोकरेज का भी बीस रुपए हमने पे किया है। अब ब्रोकरेज का जो भी कोई ऐसे आपको कोई भी अगर अलग से आपके कुछ भी अगर चार्जेस लग रहे हैं तो हमेशा आपको टोटल के नीचे आ जाना होता है, और यहाँ से अब आपको लेजर अपनी क्रिएट कर लेनी होती है ब्रोकरेज चार्जेस, कुछ भी आप यहाँ पर अपना लेजर क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। ब्रोकरेज चार्जेस जो कि हमारे लिए क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। आप इसको इनडायरेक्ट डायरेक्ट मतलब जैसा आपका ये एक्सपेंस हो उसमें आप इसको एंटर कर सकते हो। और हमारा बीस रुपए लगा है, परसेंटेज में नहीं लगा है, तो एक बार फिर से एंटर करेंगे और यहाँ पर हम बीस हजार रुपए दे देंगे। इस तरीके से आप देखोगे आपका टोटल अमाउंट तीन हजार बीस रुपए हो जाएगा। बस इसको आपको इसी तरीके से सेव कर देना है न्यू रेफरेंस में डालते हुए। अगली एंट्री देखो क्या है, goods worth rupees one thousand found defective were return to Malhotra and corporation. अब ध्यान से देखना, मल्होत्रा एंड कॉर्पोरेशन से हमने ऊपर ग्यारह हजार रुपए का सामान परचेज किया था, इसमें से क्या हुआ कि एक हजार रुपए का हमारा सामान डिफेक्टिव निकल गया, तो वो हम इनको वापस कर रहे हैं। अब जो हमने सामान परचेज किया था वो हम मल्होत्रा को रिटर्न कर रहे हैं, तो इसलिए इसको अब हम करेंगे परचेज रिटर्न, और परचेज रिटर्न की एंट्री की जाती है हमेशा डेबिट नोट वाउचर में। डेबिट नोट वाउचर का शॉर्टकट होता है ऑल्ट प्लस एफ फाइव। अगर आपको ये नहीं पता हो तो आप एफ टेन प्रेस करते हुए आप यहाँ से भी इसे चूज कर सकते हो।
ठीक है, तो डेबिट नोट वाउचर ओपन किया, यहाँ से कंट्रोल एच प्रेस करते हुए एज वाउचर ले लेंगे। डेट देख लेते हैं कब हम वापस कर रहे हैं इन्हें, एक अगस्त को, तो एक अगस्त के हम यहाँ पर डेट लेंगे। एंटर करते हुए मल्होत्रा को हम सामान वापस कर रहे हैं तो मल्होत्रा डेबिट हो जाएंगे क्योंकि उनके पास वापस से सामान पहुंच जा रहा है तो वो डेबिट हो गए। ठीक है, अगेंस्ट रेफरेंस में डालेंगे क्योंकि हमने इनसे जब सामान परचेज किया था तो न्यू रेफरेंस में किया था और न्यू के अगेंस्ट हमेशा अगेंस्ट रेफरेंस चूज किया जाता है। अब देखो ग्यारह हजार रुपए का सामान इनसे परचेज किया था, ध्यान से देखना, जैसे एक हजार का इन्हें हम वापस कर रहे हैं तो देखो इनका करंट बैलेंस अपने आप दस हजार रुपए बचा है जो हमें इन्हें पे करना पड़ेगा। क्रेडिट साइड हमारा एक लेजर बनेगा परचेज रिटर्न के नाम से, जो सामान हम वापस करते हैं उसको हम परचेज रिटर्न वाली लेजर में डालते हैं। ठीक है, और परचेज अकाउंट्स रखेंगे और इसे हम सेव कर देंगे एंटर करते हुए। बस इतनी सी इसकी एंट्री होती है, इसे भी हम यहाँ से सेव कर देंगे। अगली देखो एंट्री क्या है, sold 20 shares of X Y and corporation limited. जो हमने X Y and, and corporation limited से हमने शेयर खरीदे थे उसमें से 20 शेयर हमने सेल किए हैं। किस रेट से? सिक्सटी फाइव रुपए पर शेयर के हिसाब से, और ब्रोकरेज का हमने यहाँ भी बीस रुपए पे किया है। तो एफ एट प्रेस करेंगे और इसी में इसकी एंट्री करेंगे, इन्वेंट्री इनवॉइस में ही इसकी हम, अ, एंट्री करेंगे। डेट देख लेते हैं क्या डेट यहाँ पर दी हुई है, एक अगस्त की दी हुई है, तो हम यहाँ पर एक अगस्त की डेट ले लेंगे। किसको सेल कर रहे हैं वो वहां पर मेंशन नहीं है तो हम कैश रखेंगे। ठीक है, इसके बाद सेल्स लेजर में गुड सेल्स रखेंगे, यहाँ पर हम रखेंगे शेयर, कितनी क्वांटिटी, ट्वेंटी क्वांटिटीज हम परचेज कर रहे हैं, रेट है सिक्सटी फाइव रुपीज, एंटर किया। ब्रोकरेज का भी हमें चार्ज देना पड़ेगा तो एक बार फिर एंटर करेंगे और यहाँ पर फिर से हम ब्रोकरेज अपना पे कर देंगे ट्वेंटी रुपीज। बस इस तरीके से हम इसकी भी एंट्री यहाँ पर पास कर देंगे। अगली एंट्री देखिए यहाँ पर क्या है, bought goods worth rupees two thousand and one hundred from Ramesh and supplied them to Suresh at rupees three thousand. अब देखो रमेश से हमने इक्कीस सौ का सामान परचेज किया दो अगस्त को, और फिर उसी दिन हमने वो सामान सुरेश को सप्लाई कर दिया तीन हजार रुपए में। अब देखो सबसे पहले तो आपको ये सामान परचेज करना होगा एफ नाइन से, कंट्रोल एच प्रेस किया, एज वाउचर लिया, डेट ले ली यहाँ पर दो अगस्त को, ठीक है दो अगस्त ही यहाँ पर डेट है, दो अगस्त ले ली। क्रेडिट साइड से हम पहले किससे सामान परचेज कर रहे हैं, रमेश से, तो रमेश को पहले क्रेडिट करेंगे यहाँ पर, इसका अंडर ग्रुप हम कर देंगे रमेश का सन्ड्री क्रेडिटर। ठीक है, तो यहाँ पर हमने इनका लेजर अपना क्रिएट कर लिया है, कितने का, इक्कीस सौ का सामान हम इनसे पहले परचेज कर लेते हैं, न्यू रेफरेंस में डालेंगे और डेबिट साइड में गुड्स परचेज रखेंगे और बस एंट्री को पास कर देंगे। अब देखो वही सामान हम सप्लाई कर रहे हैं सेम डे पे सुरेश को तीन हजार का, तो हम सेम डे मतलब एफ एट प्रेस करके सेल्स वाउचर पर आएंगे, एज वाउचर पर आएंगे, डेट वही ले लेंगे दो अगस्त की। डेबिट साइड अब हम यहाँ पर एक लेजर क्रिएट करेंगे, किसको हम भाई सप्लाई कर रहे हैं, सुरेश को, तो हम यहाँ पर एक सुरेश की लेजर अपनी क्रिएट कर लेंगे, जिसका अंडर ग्रुप करेंगे सन्ड्री डेटर। ठीक है, एंटर करेंगे और कितने का, तीन हजार रुपए का इन्हें हम सामान वो सेल कर देंगे। एंटर किया, क्रेडिट साइड में गुड सेल्स करेंगे और बस इसको भी हम सेव करेंगे।
अगली एंट्री देखो क्या है, Suresh return goods worth rupees hundred which in turn were sent to Ramesh. अब देखो क्या हुआ कि जो भी हमने सुरेश को सामान सप्लाई किया था तीन हज़ार का, उसमें से सुरेश ने हमें सौ रुपए का सामान वापस कर दिया। अब जब सुरेश ने हमें सौ रुपए का सामान वापस कर दिया तो फिर हमने वो सौ रुपए का सामान पीछे रमेश को वापस कर दिया, क्योंकि उसमें कुछ प्रॉब्लम होगा। तो अगर सुरेश हमें वापस कर रहे हैं तो हमने भी जहाँ से हम लेके आए थे रमेश से हम उन्हें वापस कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखो दो एंट्री बन रही, एक तो सुरेश हमें वापस कर रहा है तो ये सेल्स रिटर्न हो गया, हमारा बेचा हुआ सप्लाई किया हुआ वापस आ रहा है, और एक हम जो रमेश से लेके आए थे अब हम उसे वापस करेंगे तो ये परचेज रिटर्न हो गया। दो एंट्री एक साथ हो रही है। तो यहाँ पर पहले तो हम क्या करेंगे, control plus sorry alt plus F six press करके क्रेडिट नोट लेंगे, ठीक है। डेट यहाँ पर देख लेते क्या है, दो अगस्त ही है। तो पहले तो हम सुरेश से सामान वापस ले लेते क्योंकि हमने उसे सप्लाई किया था, सेल किया था, तो पहले हम उससे सामान वापस ले लेते। तो क्रेडिट साइड यहाँ पर रहेंगे सुरेश, क्योंकि वो हमें सामान वापस कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हम ले लेते हैं हंड्रेड हंड्रेड रुपीज का। अब देखो अगेंस्ट रेफरेंस में आपको यहाँ पर रेफरेंस दिखेगा, जो आपने इन्हें तीन हजार का सामान सेल किया था वही बिल आपको यहाँ पर चूज करना है। डेबिट साइड में आपको यहाँ पर क्या ले लेना है, डेबिट साइड में आपको यहाँ पर अपना एक लेजर क्रिएट करना है सेल्स रिटर्न के नाम से, सेल्स रिटर्न जिसका अंडर ग्रुप रहेगा सेल्स अकाउंट्स, ठीक है। इसको आपको सेव कर देना है, एंटर करते हुए आपको इसे भी सेव कर देना। तो ये किया हो गया। अब दूसरा देखो यहाँ पर क्या हुआ, and which in turn one send to Ramesh. जो रमेश को हमने क्या किया था, रमेश से जो हमने खरीदा था अब हम वो रमेश को वापस कर रहे हैं, तो ये हो गया परचेज रिटर्न। तो alt plus F five press करके डेबिट नोट पर आए, यहाँ से डेट ले ली। डेबिट साइड में हमने यहाँ पर एक लेजर क्रिएट करना है, सॉरी लेजर हमारे पास क्रिएटेड है, तो हमने किससे खरीदा था ये, रमेश से, तो हम यहाँ से रमेश को वापस कर देंगे, रमेश डेबिट हो जाएँगे सौ रुपए से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको वही बिल अपना चूज कर लेना है, तो आप पे अब रमेश के दो हजार रुपए बचेंगे। क्रेडिट साइड आपको यहाँ पर अपना दे देना है परचेज रिटर्न और आपको इसको भी सेव कर देना है। अगली एंट्री देखो क्या है, issued a cheque for rupees one thousand in favour of landlord for rent. Landlord को आप रेंट पे कर रहे हो इकतीस अगस्त को, जिसको जिसको आप चेक से पेमेंट कर रहे हो एक हजार का, ठीक है। रेंट आप पे कर रहे हो चेक से एक हजार का। तो एफ फाइव प्रेस किया, डेट ले ली यहाँ पर इकतीस अगस्त की। डेबिट साइड हम अपना एक लेजर क्रिएट करेंगे रेंट का, ठीक है। अगर आप चाहो तो आप इस तरीके से भी बना सकते हो, लैंडलॉर्ड कुछ भी आप नाम रख लो जो आप समझ पाओ। और रेंट हमेशा जाता है इनडायरेक्ट एक्सपेंस में, ठीक है। कितने का, वन थाउजेंड रुपीज का। और क्रेडिट साइड हमारा क्या रहेगा, बैंक रहेगा, तो यहाँ पर क्रेडिट साइड अपना बैंक सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि हम चेक से पेमेंट कर रहे हैं। बस एंटर करते हुए आप आओगे तो आप यहाँ पर अपना चेक चेक बैंक जो भी हो वो आप अपना यहाँ पर चेक सेलेक्ट कर दो, चेक नंबर वगैरह अगर आप, आपके पास है तो आप वो दे दो और आप इस एंट्री को सेव कर दो। इसके बाद लास्ट एंट्री है paid salaries to staff rupees fifteen hundred. हमने सैलरी पे की है अपने स्टाफ को पंद्रह सौ रुपए की इकतीस अगस्त को, तो यहाँ पर इकतीस अगस्त की फिर से डेट ले लेंगे। डेबिट साइड यहाँ पर एक लेजर क्रिएट करेंगे, स्टाफ सैलरी या फिर सिर्फ सैलरी जैसे आपको अच्छा लगे, एंटर किया। ये भी सैलरी भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है क्योंकि रेगुलर होती है। अमाउंट यहाँ पर एंटर किया, क्रेडिट साइड में हमने यहाँ पर ले लिया कैश और बस इस एंट्री को भी सेव कर दिया।
अब ये जो आपको असाइनमेंट है, ये असाइनमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ इसकी जो बैलेंस शीट है और ट्रायल बैलेंस है वो भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने अपने कंप्लीट किए हैं टोटल अपनी 20 एंट्रीज। आई होप आप लोग को ये सारी एंट्री पसंद आई हो।
तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको ये ट्यूटोरियल अच्छे से समझ में आया होगा, कोई डाउट नहीं रह गया होगा। अगर कोई डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ लें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और जितना ज्यादा हो सके अपने दोस्त, अपने रिलेटिव्स के साथ इसे शेयर करें। सो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Till then keep learning and exploring. Will see you soon. Have a nice day.